नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे जमीन से जुड़े हुए मामलों को लेकर। सीएम नीतीश कुमार जमीन से जुड़े हुए मामलों को लेकर लगातार एक्शन में है। ऐसे में एक और बड़ा फैसला सीएम नीतीश कुमार की तरफ से लिया गया है। बिहार सरकार भू माफिया के खिलाफ एक्शन में है। नीतीश कुमार सरकारी जमीन पर कब्जा जमाने वालों को जेल भेजने और राज्य सरकार ने इस संबंध में जो है सभी प्रखंड के कमिश्नर व जिलाधिकारी को आदेश जारी कर दिया है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ने सभी प्रमंडलीय आयुक्तों एवं जिलाधिकारियों से कहा है कि वे इस मामले को प्राथमिकता सूची में रखें। साफ तौर पर कहा गया है कि अतिक्रमण हटाने को लेकर तुरंत अभियान चलाएं। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि अतिक्रमण मुक्त हुए भूमि का ब्यौरा मुख्यालय के पास भेजे। ऐसे में साफ तौर पर हम देख सकते हैं कि बिहार सरकार लगातार जो है भूमि से जुड़े हुए मामलों को लेकर एक्शन में है। ऐसे में अब जो है सरकारी जमीन को अधिग्रहण करने को लेकर बिहार सरकार एक्शन के मोड में आ गई है। पत्र में यह भी कहा गया है कि अतिक्रमण मुक्ति के लिए जिलाधिकारी के आदेश की अवहेलना करने वालों को एक साल की सजा और बीस हजार रुपये तक का जुर्माना लगाने का प्रावधान भी दिया गया है। इस पूरे मामले को लेकर बोलते हुए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ने 25 नवंबर को एक पत्र जारी किया था, जिसमें उन्होंने कहा है कि 2015 में पटना हाईकोर्ट ने सार्वजनिक जमीन के अलावा जल निकायों को भी अतिक्रमण मुक्त करने का आदेश दिया था। बता दें कि सरकार की तरफ से यह आदेश राम पुनीत चौधरी बनाम राज्य सरकार मामले में लिया गया था। जारी पत्र में यह भी कहा गया है कि इस पूरे मामले को लेकर कई जिलों में अच्छे कार्य हुए हैं, लेकिन कई जिलों की उपलब्धियां संतोषजनक रही है। इसके बाद यह कहा गया कि सभी कमिश्नर व जिलाधिकारी लोक भूमि अतिक्रमण की धारा तीन के तहत अतिक्रमण बाद की शुरुआत करें, अतिक्रमणकर्ताओं के कारण बताओ नोटिस जारी करें। इस अधिनियम की धारा दो का एक में अंचलाधिकारी को समाहर्ता की शक्ति हासिल होती है। अंचलाधिकारी किसी भी अतिक्रमणकारी को जेल और जुर्माने की सजा दे सकते हैं। अंचलाधिकारी के अलावा भूमि सुधार अपर समाहर्ता को भी अपने अधिकार क्षेत्र में यह अधिकार हासिल है। तो एक तरह से कह लें कि बिहार सरकार जो है अब लगातार एक तो पहले ज़मीन के मामलों को लेकर बिहार सरकार एक्शन में थी और जो भी ज़मीन जिस व्यक्ति के नाम से था उसको मालिकाना हक दिलाने के लिए वो लगातार प्रयासरत रही, लेकिन अब जो मामले सामने आ रहे हैं बिहार सरकार की तरफ से, उसमें जो है सरकारी ज़मीन जो अतिक्रमण कर ली गई है, जो उसको जो है कोई व्यक्ति कब्जा कर लिया है, उसको लेकर जो है अब बिहार सरकार एक्शन में है और साफ तौर पे उसने आदेश दे दिया है कि जितने लोग अतिक्रमण ज़मीन का किए हुए हैं उस पर जो है कारण बताओ नोटिस जारी किया जाए। उसके बाद अगर वो बात नहीं मानते हैं तो फिर उसमें सज़ा का भी प्रावधान है, एक साल की सज़ा और बीस हज़ार रुपये तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।